Hello students, good morning, how are you? कल हमने वन चैप्टर चैप्टर का वन पेज रीड किया था। आज हम सेकंड पेज रीड करेंगे। In your previous class you learn about nuclear family and joint family. आपने पिछली क्लास में सीखा होगा nuclear family and joint family के बारे में। In nuclear family there are only parents for bringing up their children, while in a joint family all the family members cooperate with each other. सभी फैमिली मेंबर एक दूसरे को कोऑपरेट करते हैं, यानी कि सहयोग करते हैं। If Pooja was a nuclear family then who would take care of father. Pooja की फैमिली है वह न्यूक्लियर फैमिली है, उनकी टेक केयर, उनकी देखभाल कौन करता है? उनके पापा। Hereditary of a family, hereditary means आनुवांशिकता। जो फीचर्स जनरेशन टू जनरेशन चलते रहते हैं उन्हें आनुवांशिकता बोलते हैं। जैसे जिसके हेरिडेटरी, जैसे कि आप अपने मम्मी में मिलते हो या फिर इनके गुण अपने पापा में मिलते हैं, ऐसे नहीं बोलते हैं। सेम वैसे ही इसको हेरिडेटरी या जेनेटिक कहते हैं। देखो मैंने आपके लिए एक चार्ट बनाया है, ये आपको अपनी फेयर नोटबुक में बनाना है, ठीक है। Hereditary of a family tree, मैंने हेरिडेटरी को यानी कि आनुवांशिकता को एक ट्री के रूप में दर्शाया है। आपको अपनी फेयर नोटबुक में ये बनाना है। जैसे देखो सेल्फ, अपने स्वयं का नेम लिखना है। सेल्फ जैसे खुद के फीचर किसमें मिलते हैं? फादर में। फिर फादर के फीचर ग्रैंडफादर, ग्रैंडफादर के फीचर ग्रेट ग्रैंडफादर, ठीक है। अब ये देखो सेल्फ कौन है? स्वयं, हम खुद। फिर खुद के फीचर किसमें मिलते हैं? मदर में। मदर के फीचर ग्रेट ग्रैंड मदर में, नहीं सॉरी ग्रैंड मदर में। और ग्रैंड मदर के फीचर किसमें मिलते हैं? ग्रेट ग्रैंड मदर में। और आपको अपना ये पूरा डायग्राम अपनी फेयर नोटबुक में बनाना है। तो अच्छा बच्चों, आज हम इतना ही चैप्टर रीड करेंगे। So bye, take care, see you tomorrow.